Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Angel One की ओर से सितंबर क्वार्टर के फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में एनालिसिस करेंगे स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट्स आउट हो चुके हैं जो कि एनालिसिस करेंगे। साथ में कंपनी की ओर से सेकंड एंट्रीम डिविडेंड भी डिक्लेयर कर दिया गया, जो कि twelve point seven rupees per equity share का कंपनी डिविडेंड दे रही है, जिसका रिकॉर्ड डेट रखा गया बीस अक्टूबर दो हज़ार तेईस का। तो अब हम लोग चलते हैं कंपनी के फिनेंशियल रिजल्ट्स पर। पहले हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट को कवर करेंगे, जो कि क्वार्टर एंडेड और हाफ ईयर एंडेड दोनों के रिजल्ट्स आउट हुआ है और यहाँ पे नंबर मिलियंस में है। तो हम लोग पहले क्वार्टर एंडेड को कवर करेंगे। इनकम है 1049 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 811 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 745.9 करोड़ का इनकम था। Quarter on quarter, year on year दोनों में इंक्रीज करता हुआ देखने को मिल रहा है। एक्सपेंसेस 642 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 514 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 460 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था, जो कि quarter on quarter year on year के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज इनकम के अकॉर्डिंग, मतलब कंपनी का जिस तरह से इनकम जनरेट हुआ उसके अकॉर्डिंग एक्सपेंस भी हुआ है। जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 407 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 296.7 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 285.7 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। नेट प्रॉफिट जो निकल के आया है इस बार का वो 304.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 220.8 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 213.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज करती हुई नजर आ रही है। EPS thirty five point seven one rupees का है, quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया। तो गाइज यहाँ पे देखिएगा तो कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट जो है बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट कंपनी पेश किया, बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ देखने को मिला है। अगर हम इसके यहाँ पे ऑपरेटिंग मार्जिन की बात करें 37.94% का है, जो कि पिछले साल से यहाँ पे जो है सो मतलब 23 से जो है सो 6 मंथ्स में 23 से जो है सो यहाँ पे आ, थोड़ा सा रिकवर किया, डाउन है, लेकिन प्रॉफिट मार्जिन 28.31% ये भी डाउन देखने को मिला है। तो यहाँ पे कंपनी उतना अच्छा रिजल्ट, कंपनी रिजल्ट बहुत ही स्ट्रॉन्ग पेश किया। अगर हम लोग इसके स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करेंगे तो इनकम है 1044.7 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 806 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 742 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। एक्सपेंसेस 636.7 करोड़ का और पिछले क्वार्टर में 511.8 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 458 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। Quarter on quarter year on year दोनों के एक्सपेंसेस भी इंक्रीज है, जिसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट है 408 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 294 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 283.6 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। नेट प्रॉफिट जो है 305 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 219 करोड़ का और सितंबर 22 क्वार्टर में 212 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज किया है। EPS thirty five point eight one rupees का quarter on quarter year on year दोनों में इंक्रीज है। तो गाइस यहाँ पे स्टैंड अलोन है या कंसोलिडेटेड दोनों के रिजल्ट्स कंपनी बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्रोथ किया, बहुत ही स्ट्रॉन्ग रिजल्ट इस बार कंपनी पेश किया। तो हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.